और अब इसी बहाने पूरे पाकिस्तान पर कब्जा करने की चाल भी शी जिन पिंग ने चल दी है और हरात ऐसे हो गए हैं कि पाकिस्तान की सीना के अब हाथ पाउं फूले हुए हैं चीन की सारी हेकडी निकल चुकी है पाकिस्तान से सीपैक निकालने के चक्कर में चीन ने अपना बैंड बचवा लिया है जो खबरे आ रही हैं उससे चीन की पूरी तुनिया में हसी उड़ रही है दरसल पाकिस्तान के शांगला जिले में चीनी इंजिनिरों की गाड़ी पर आत्मगाती हमला हुआ था और इस आत्मगाती हमले में चीन के पांच इंजिनियर मारे गए थे इसके बाद से ही चीन की करमचारी दहशत में है बड़ी संख्या में चीन के कर्मचारियों ने अपसरों से कह दिया है कि अब वो पाकिस्तान में काम नहीं कर सकते इसके बाद चीन ने ख़ेबर पक्तूनख्वा में तीन बांध परियोजनाओं का काम बंद कर दिया है साथ ही वो अपने 1500 नागरिकों को वहां से निकाल रहा है पाकिस्तान के अधिकारियों को इस बारे में सूचना दे दी गई है बड़ी बड़ी डींगे हांकने वाला चीन हिम्मत हार चुका है चीन के लोगों को पाकिस्तान में हर पल मौत का डर सता रहा है और इसलिए पाकिस्तान की 9860 मेगावाट की तीनों पर्योजनाय ठप पड़ गई है चिन बांधों का काम चीन ने रोका है उन में से पहला 4320 मेगावाट बिजली क्षमता की दासू बांध पर्योजना जिला कोहिस्तान में है ये पेशाबर से 350 किलोमेटर दूर है मारे गए चाइनीज इंजीनियर इसी साइट के थे वहाँ 741 चाइनीज और 6000 अस्थानिय करमचारी है इन चाइनीज नागरेकों को बाहर निकाला जा रहा है तो और ऐसे बांध प्रोजेक्ट भी हैं जहां से चाइनीज नागरेक काम छोड़ कर भाग रहे हैं मौहमद पांध प्रोजेक्ट स्वात नदी पर है और इसी साल पूरा किया जाना है इससे 744 मेगवाट पन बिजली पैदा होकी और इन में 250 चाइनीज करमचारी काम कर रहे थे जो अब चीन भागना चाते हैं इसी तरह दासू बांध साल 2025 में पूरा होना है लेकिन यहाँ पर अब चाइनीज नागरे काम करना नहीं चाहते इसी तरह पाकिस्तान की डाइमर बाशाबांध प्रोजेक्ट की क्षमता 4800 मेगवाट तक है और यहाँ 500 चीनी करमचारी हैं लेकिन यह सब अब पाकिस्तान के जहनुम में एक सेकंड भी नहीं पिताना चाहते अब शी जिनपिंग ने पाकिस्तान के अंदर मौझूद आतंकियों से निपटने के लिए एक नया तरीका आजबाने का फैसला किया है दरसल पाकिस्तान की प्रधान मंतरी शाबाज शरीफ को चीन के राश्रपती शीद जिनपिंग ने डारेक्ट मैसेज दे दिया है और यह मैसेज यह है कि पाकिस्तान में चीन की फौज तैनात होगी वज़ाई ये है कि पाकिस्तान चीन के नागरिकों को सुरक्षा देने में फिल हो चुका है 26 मार्च को पाकिस्तान के खेबर पक्तूनख्वा में गातंग्वादी हमले में 5 चीनी नागरिकों की मौत हो गई थी ये हमला चीनी नागरिकों के काफिले पर हुआ रोइटर्स की रिपोर्ट के मुदाबिक हमलावरों ने विस फोट को से लदे वाहन से चीनी इंजीनिरों के एक काफिले को टक कर मार दी काफिला इसलामाबाग्ज से खबर पक्तून खवा प्रांध के दासू में अपने कैम की ओर जा रहा था ये पहली बार नहीं है कि पाकिस्तान में चीनी नागरिकों पर हमला हुआ 20 मार्च को भलुचस्तान में भी चीनी नागरिकों को निशाना बनाया गया 2022 में भी करांची उन्निरस्टी के पास चीनी नागरिकों को निशाना बनाया गया 2020 में भी हमला हुआ था जिसमें 9 चीनी नागरिक और एक बच्चे की मौत होई थी पाकिस्तान में चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे के तहट कई प्रोजेक्ट बन रहे हैं चीन ने पाकिस्तान को इन प्रोजेक्ट के लिए कर्ज दिया है लेकिन इन प्रोजेक्स में काम करने के लिए चीन से कर्मचारी आये हैं जिनहें आतंकवादी निशाना बना रहे हैं लिहाज़ा चीन अब अलट है और पाकिस्तान में आतंकवादियों के खिलाब पाकिस्तान के पसीजते दिल को देखते हुए सूत्रों के मताबिक अब चीनी फौज पाकिस्तान में पैरा देगी इसकी डीटेल आपको आगे दिखाएंगे अभी वो पोस्टर जिससे भारत और चीन ही नहीं चार देशों में आतंकी हमले की धमकी दी गई है इस पोस्टर को बहुत गोर से देखिए पाकिस्तान के हर गली, हर महले, चौराही में इसकी चर्शा हो रही है पोस्टर पर जो कुछ लिखा है उसे पढ़कर हर भारतिये के जहन में एक साथ दो बाते आएंगे पहले तो खून खौल उठेगा और फिर जोर की हसी आएगी तो सवाल है कि ऐसा क्या है इस पाकिस्तानी पोस्टर की भारत है, चीन है, डेन्मार्क है और संयुक्त राज्य अमेरिका है धमकी दी गई है कि इन चार देशों में मौस्को और कंधार जैसे आतंकवादी हमले को अंजाम दिया जाएगा पोस्टर में कंधार हमले और मौस्को हमले के फोटो भी लगाएगा है मतलब ये की रोटी के लाले पड़े हैं लेकिन बम बनाएंगे, बारूत बिछाएंगे, एक तो नहीं, चार देशों को एक साथ होडाएंगे, दैशत फैलाएंगे अब आते हैं कि इस पोस्टर का सच क्या है, किसने जारी किया है ये पोस्टर, पोस्टर चिपकाने का मकसद क्या है और पोस्टर किस आतंकी संगठन ने चिपकाया है इस पोस्ट को जारी किया है आतंकवादी संगठन इसलामिक स्टेट पाकिस्तान प्रोवेंस खुफिया सुत्रों का दावा है कि ये संगठन पाकिस्तानी खुफिया एजनसी आईएसाई का मुखोटा संगठन है और इसका मकसद आतंकवादी संगठन के नाम पर भारत में आतंक मचाना है इस संगठन के पोस्टर में अन्य देशों के नाम इसलिए दिये गए हैं जिससे लोगों को यह न लगे है कि पाकिस्तानी खुफिया एजनसी के सारे पर भारत को धमकी जारी की गई है मॉस्को को खुन से रंग देने के बाद पाकिस्तान के आतंकवादी संगठन के मनसूबे बुलन दें मॉस्को की क्रोकस सिटी हॉल में बंदूग धारियों ने 133 लोगों को भून डाला 140 से जादा लोग घायल हो गए पूरा रूस धर्रा गया इस आतंकवादी हमले की जिम्मधारे लिए आईसिस के ब्रांच आईसिस के ब्रांच यानि खुरासान ब्रांच ने यह खुरासान ब्रांच देहरी के तालिबान पाकिस्तान की टूट के बाद ही अस्तित्तु में आया था मॉस्को हमले के बाद भी इंटरनेट पर ऐसे खबरें देखें जिसमें पाकिस्तान के आतंकी संथोनों के इस प्रूर हमले में हाथ होने का दाबा किया गया यहां तक कहा गया कि हो सकता है कि मौसको में खून की होली खेलने वाले आतंकियों का कनेक्शन पाकिस्तान से हो सकता है हो सकता है कि इन आतंकियों को पाकिस्तान में ट्रेनिंग मिली हो मौसको में इस काराना वारदात के बाद ये पोस्ट जारी किया अभी तीन दिन हुए जब भारत में संयुक्त राश्र संग में पाकिस्तान को भाशन बंद कर आतंकवाद पर नकेल लगाने की सलादी थी आतंकवाद की नरसरी बन चोगे पाकिस्तान में आतंकवाद का आलम यह है कि ये जब भी जी जाहे पाकिस्तान को दैला देते हैं पिछले हफ्ते मुल्क के नेवी बेज पर हमला हुआ था उससे पहले खैबर पक्तूनख्वा में आतंग की हमला हुआ आतंगवाद की कारण इरान से पाकिस्तान में घुस कर हमला किया अब गारिस्तान पाकिस्तान के सीमा से सटे इलाकों में आपरेशन चलाता रहता है कहने की गरज ये कि पाकिस्तान खुद आतंग के सामने घुटने टेक चुगा है लेकिन अपनी आदतों से बाज अब भी नहीं आ रहा पाकिस्तान में इस वक्त को अराम मचा हुआ है आटा डाल के भाव तक पर हुकोमत का कंट्रोल नहीं रह गया है जनता आधा पेट जिन्दगी बसर कर रही है और इस भीच के पोस्ट जिसे देखकर हसी नोग पाना मुश्किल है पाकिस्तान में ऐसा क्यों हुरा है थे रहा हुआ ह् ground गाव भाव का मुश्किल है पाकिस्तान में डिपल्ड़ के ऑम्भवए् सेटकोशछचवाइ। सरह का ऊई सिंटanie से झाम